गुजरात की आपने एक से एकनों की खाने की चीज देखी होंगी लेकिन जो डिशम आपको आज दिखाने वाले हैं मेरी गैरेंटी है कि आपने ऐसा आज से पहले कभी कुछ नहीं देखा होगा नाम इसका चीज अंगूरी है ये एक सबजी ही लेकिन बनाई जाती है ये धेर सारी चीज बटर और क्रीम से और स्वाद होता है इसका ऐसा की सूरत के लोग लिटरली दिवाने हैं इसके सुनने में आपको अजीब लग सकता है कि चीज की सबजी लेकिन आप देखेगा जड़ा इसकी मेकिंग मी खतरनाक होने वाली है और जितना चीज इसमें डलता है वो देखकर तो आपकी रूख आप जाएगी इन में सब छोटे-छोटे टुकडे किया जाएंगे चीज के जो कि यहाँ पर बनने वाली सबजी का में इंग्रेडियन्ट होते हैं तो यह देखिए कटी हुई चीज से यहाँ पर पूरा भगोना भर लिया है और यह मत समझेगा कि यह बहुत ज़्यादा चीज है इतने च प्रमाटर का पेस्ट और फिर डाला है जिंजर गार्लिक पेस्ट यह सब डालने के बाद तेल में इन्हें कोई 2-3 मिनट तक अच्छी तरीके से पकाया जाएंगे और जब यह बढ़िया तरीके से पक जाएंगे उसके बाद ली जाएगी इनकी स्पेशल ग्रेवी जिसको पर से पकाया जाएगा जिसके बाद जो अपनी चीज काटी गई थी वो डाली जाएगी बलकि बार बार लेकर आई जाएगी और बार बार इसमें डालते रहेंगे जब तक ये पूरा पैन उपर तक भर नहीं जाएगा इससे और अगर आपको लग रहा हो कि ये बहुत सारी चीज डाल दी है तो ये तो कुछ भी नहीं है अभी तो आप जरा आगे देखिएगा जहां पर इसे सर्व किया जाएगा वहाँ पर और भी चीज लेकर आ गए है और सर्व करने के लिए देखे धेर सारी कटोरिया लगा ली गई है थोड़ी देर तक पकने के बाद ग्रेवी अपनी तयार हो गई है और जितनी भी ये कटोरिया आपको नजर आ रही है इन सब के अंदर अभी ये ग्रेवी डाल दी जाएगी जो ग्रेवी है वो मेंली बटर और क्रीम की है और उसके अंदर पहले से ही बहुत सारा चीज डाला हुआ है लेकिन सिर्फ इतने चीज से यहां पर काम नहीं चलने वाला है तो इनके उपर से आप देखे गिसकर भी चीज डाला जा रहा है और अभी भी चीज में कोई कंजूसी नहीं की जा रही है आप देखें चीज से बिल्कुल पूरी तरीके से ढख दिया जा रहा है हर एक कटोरी को लेकिन इतने चीज से भी यहां पर काम नहीं चलने वाला है गिसकर चीज डालने के बाद जो अपने चीज के टुकडे लाए गए थे वो लिए जा रहे हैं और उपर से यह कटे हुए चीज के टुकडे भी डाले जा रहे हैं तो इस ग्रेवी के अंदर भी चीज है उपर गिसा हुआ चीज है और उसके उपर कटा हुआ चीज है गुल मिलाकर जितना चीज इस डिश के अंदर डाला जाता है मुझे नहीं लगता दुनिया में किसी भी चीज में इतना चीज डाला जाता हो उपर से इसके क्रीम की बारिश भी की जाती है और तब कहीं जाकर अपनी ये चीज अंगूरी सब्जी तयार होती है जिसको कि फिर आप अपनी पसंद की रोटी या नान के साथ खा सकते हैं और अगर आप ये सोच रहे हैं कि इतनी चीज की सब्जी को नी खाएगा तो एक बार ज़रा इस शोप पर भीड देखिए ये जितने लोग आपको नजर आ रहे हैं सब इसी सब्जी को खा रहे हैं यहाँ पर जितनी देर भी ये शोप ओपन रहती है इसी तरीके से यहाँ पर ये भीड लगी रहती है और कंटिनियूसली यहाँ पर ये चीज अंगूरी सब्जी बनती रहती है जिसका की एक प्लेट का प्राइस रहता है 240 रुपे वैल आप मुझे कॉमेंट करके बताएगा कि क्या आप इस चीज वाली सब्जी को खाना चाहेंगे या नहीं और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे अपने उस दोस्त या जानने वाले के साथ शेर जरू कीज़ेगा जिसे की चीज खाना बहुत पसंद है और ऐसी और अमेजिंग फूट वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को फोलो जरू कीज़े